और अब बात करते हैं रेलवे की एक महत्वपूर्ण खबर की। भारतीय रेल मेल और एक्सप्रेस गाड़ियों में बड़ा बदलाव करने जा रही है। रेल यात्रियों को तेजी से उनके गंतव्य तक पहुँचाने के लिए रेल मंत्रालय ने बड़ा प्लान बनाया है। मेल और एक्सप्रेस गाड़ियों को 130 किलोमीटर से लेकर 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलाने की रेलवे की योजना है। और इन तेज रफ्तार ट्रेनों में नॉन एसी कोच यानी स्लीपर और जनरल कोच नहीं होंगे। भारतीय रेलवे के इस नए प्लान का आम पैसेंजर पर क्या इंपैक्ट होगा ये बताने के लिए हमारे साथ जुड़ गए हमारे संवाददाता समीर दीक्षित। समीर, एक तो पहले तो आप ये बताएँ कि आ, किस तरह का प्लान है, क्या इंपैक्ट होगा, और दूसरा ये कि स्लीपर और जनरल कोच को क्यों बाहर कर दिया गया है?
बिल्कुल, आने वाले कुछ सालों में भारतीय रेलवे में बड़े बदलाव होने जा रहे हैं। सबसे पहले जो बड़ा बदलाव ये है कि जिन ट्रेन की गति, औसतन गति 130 किलोमीटर प्रति घंटा या इससे ज्यादा होगी, उन ट्रेन में चाहे वो मेल हो, एक्सप्रेस हो या किसी भी श्रेणी की गाड़ी हो, उन ट्रेन में sleeper class और जनरल क्लास के डिब्बे नहीं लगे होंगे और इन स्लीपर और जनरल क्लास के डिब्बों को रिप्लेस किया जाएगा, यानी कि इनकी जगह लगाए जाएंगे थर्ड एसी के कोचेस। तो ये रेलवे ने स्पष्ट कर दिया है कि आने वाले सालों में ये साफ हो जाएगा कि चाहे आप दिल्ली मुंबई यात्रा करें, दिल्ली चेन्नई, दिल्ली कोलकाता, आप किसी भी रूट में ट्रैवल करें और अगर आपकी ट्रेन की एवरेज स्पीड 130 किलोमीटर प्रति घंटे से ज़्यादा है तो उस पूरी ट्रेन में थर्ड एसी कोच मिनिमम होगा, स्लीपर और जनरल क्लास के कोचेस नहीं होंगे। इसी के साथ दूसरा बड़ा बदलाव रेलवे ये करने जा रही है कि अभी अगर आप देखें तो जो थर्ड एसी कोच होते हैं उसमें अधिकतम बहत्तर सीटें होती हैं, बहत्तर सीटों का एक कोच बनाया जाता है। लेकिन जो बदलाव करने जा रहा है रेलवे वो ये है कि ऐसे कोच बना रही है थर्ड एसी के जिसमें तिरासी सीट होंगी, यानी कि सीटिंग कैपेसिटी ज्यादा होगी। तो एक सीटिंग कैपेसिटी बढ़ा करके ये एक बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन बदलाव रेलवे की तैयारी है कि आने वाले सालों में जब आप थर्ड एसी कोच में यात्रा करेंगे तो उसमें बहत्तर के बजाय तिरासी सीट मौजूद होंगी। एक बड़ी बात यह कि आखिर ये sleeper class के कोचेस को थर्ड एसी से क्यों बदलाया, बदलाव किया जा रहा है, तो उसके पीछे रेलवे का तर्क यह है कि जब ट्रेन की गति 110 किलोमीटर प्रति घंटे से ज्यादा होती है और औसतन गति अगर 130 के पास पहुंचती, पहुंचती है तो सुरक्षा के नजरिए से और कंफर्ट के नजरिए से जनरल और sleeper class के कोचेस नहीं लगाए जा सकते। ऐसे में सुविधाओं को बढ़ाने के नज़र से और सुरक्षा के मद्देनजर ध्यान रखते हुए ये बदलाव किया जा रहा है। लेकिन आप ये मान के चलिए कि रेलवे जो बड़ा लक्ष्य लेकर के चल रहा है वो यही है कि धीरे धीरे जितने भी लॉन्ग रूट है, दिल्ली मुंबई चेन्नई कोलकाता, जितने भी लॉन्ग रूट है, इन सभी रूट पर जो ट्रैक को तैयार किया जाए वो हाई स्पीड के लिए तैयार किया जाए, सेमी हाई स्पीड के लिए, जहां पर ट्रेन 130 या 160 किलोमीटर प्रति घंटे की एवरेज स्पीड से चले। और अगर ये जब भी संभव होगा तब इन रूट पर स्लीपर क्लासेस के कोचेस नहीं होंगे और अगर आप इन रूट पर यात्रा करेंगे तो आपको अभी जो किराया है उससे थोड़ा ज़्यादा देना होगा थर्ड एसी में यात्रा करने के लिए। हालांकि रेलवे का तर्क यह है कि जो किराए में बढ़ोतरी होगी वो बहुत ज़्यादा नहीं होगी, बहुत मामूली बढ़ोतरी होगी और उसके एवज में आपको सुविधाएं ज़्यादा दी जाएंगी। लेकिन इन तर्कों के साथ आप ये मान के चलिए कि जो भविष्य रेलवे अपना तलाश रहा है कमाई के नज़रिए से और जो फ्यूचर रोड मैप अपने लिए तय कर रहा है उसमें sleeper class और जनरल कोचेस को लॉन्ग रूट की ट्रेन में हटा करके वहां पे थर्ड AC coaches को ही रखने की तैयारी कर रहा है। और इसमें जो क्लॉज है, जो जो बेंचमार्क सेट कर रहा है रेलवे, वो यही है कि ट्रेन की एवरेज स्पीड 130 या 160 किलोमीटर प्रति घंटा की होनी चाहिए। जी।
हम्म। ठीक है, लेकिन ये खबर तो ठीक है कि स्पीड अच्छी हो और जल्दी लोग अपने गंतव्य तक पहुंच जाएंगे, लेकिन आप जो बात बता रहे हैं कि sleeper class इसमें स्लीपर बॉगी नहीं होगी और जनरल कोच नहीं होंगे, ये थोड़ी सी देखते हैं इसको लेकर आगे क्या सरकार की तरफ से सफाई आती है, लेकिन इसको लेकर कोई अलग से अगर बंदोबस्त हो या इसको भी शामिल किया जाए तो बाकी लोगों को भी इसमें राहत मिलेगी। बहुत शुक्रिया।